आज मैं फिर से हाजिर हूँ और एक Q&A लेकर आप लोग के साथ तो आज मैं आपके सारे सवालों के जवाब देने वाली हूँ कुछ रिपीटेड और रांडम सवाल आये है उनका जवाब मैं कॉमेंट बोक्स में दे दूँगी और बाकी जो सवाल है जो मुझे लगा इनको पिक करना चाहिए उनको मैंने पिक किया है और आज एक एक करके उन सारे सवालों का जवाब मैं अपने वोगों को दूँगी तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बहुत सारे सवाल आए है गाइस तो उनमें से सबसे पहला सवाल जिनका मैं ले रही हूँ उनका नाम है पूजा सिंग और पूजा ना लिखा है के हाई दी मॉनसून की वज़े से हैर फॉल हो रहे है क्या करूँ और उनके साथ साथ और भी गया है तो इन दोनों की सवालों कझ में यह साती है गाई कर दा भी तो इन जाता मैं दो जाता है पूजा मॉनसून के समय असना में बहुत सारे माल जाते हैं मौनसुन के उपर मेरा और एक वीडियो है कुछ दिनों पहले मैंने डाला है आपको वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो उस वीडियो को जाके एक बार उसका लिंक चेक कर लीजिए वहाँ पे मैंने सारे डिटिल दे दिया है और मौनसुन के समय अगर आपको अपने बालों को अच्छा रखना तो सबसे पहली चीज तो सक्याल्प में पसीना बिल्कुल मत हो दिना जितना वसीना होगा उतना ही आपके बाल जडिए और उसके साथ-साथ दूसरी चीज है चंपी कीजिए बालों में थोड़ा सा गरम कर लीजिए तेल को तेल कोई अपने बालों में हलका करके लगाके हलकामसाच किजिए अगर बहुत स्यादा ऐलिग्या आपको सूट नहीं करताय है और कम तिल लगा के साज मसाच किजिए लगिन देल को हलका मड़कर कर दीजिए इसे आपके हेडे करें तो चलिए बढ़ते हैं दुस्रे सबाल की तरब दूसरा सवाल है प्रियांका पांडे का तो प्रियांका नहीं एक रहीं है कि आप एक रहनी निए प्रियांका निए ब्रॉब्लम नहीं है लेकिन जब भी आप तेल को यस से इंद गरम कर लेगा तो इस हैं और ड्यान रखना के सबसुआ है काशी का जांगरा इनों लिखा है डीतने टाइम में इफेक्च छाएगा Count其實 क्या प्रास्त Chief पुम्हें, तो मुझे तीन माहिने तुछ ने तो आपके केस में उसके पहले भी हो सकता है या फिर थोड़ा सा लेड भी हो सकता है तो आपको थोड़ा सा पेशेंस लिस्वाल करना पड़ेगा पहला 21 दिन बहुत इंपॉर्डन होता है तीन हपते में अगर कास्टर वाइल को यूज करने के बाद आपके बालों का जढ़न अगर बंद नहीं होता है तो उसका मतलब के वह आपको अच्छा सा अच्छे से सूप नहीं कर रहा है तो उसकेस में तो कोई कामका नहीं रहेगा लेकिन अगर आपको एक परसंट भी पॉजटिव रिजल दिखता है तो इसका मतलब आप इसको कर सकते हो यह आगे अच्छे तो बहुत अच्छे तरीके से बालों को मैनेज करेगा स्ट्रॉंग बनाएगा लिकिन इसका एफेक्ट तीन दिन तक रहेगा तीन दिन के बाद आपको फिरसे से बालों को श्यांपू करना पड़ेगा चलिए बढ़ते है अगले सवाल की तरह तो गाइस यहां पर बी एन इन और मैं अभी क्या स्वाल कर रही हूं तो अभी मैं क्या स्वाल कर रही हूं तो अभी मैं क्या स्वाल कर रही हूं यह मेरा देड़ साल हो गए मुझे मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है और आप में से ही बहुत सारे लोगों ने मुझे यह कहा है कि आपका बालों का पहले से बहुत इबूफ है तो एक अच्छी चीज है मैं लगा एहुँ हूँ तो अगर अच्छा रिजॉल दे रहा है क्यों छोड़ो इसको अगर आपडेड वाला वीडियो बनाओ तो बहुत जल्दी बनाओंगे अपडेड वाला वीडियो आपडेड वीडियो आप जूँ आपको थीयान रखना है थोड़ा सापको वाम अपको वाम उपकर लेगा है और अगर उसका कंसिस्टेंस इतना ही गाड़ा रहेगा तो बहुत टाइम लगेगा अपके स्काल्प को इसको अब्सॉर्ब करने में इसलिए मैं हमेशा यही कहते हूं कि जब भी करना पड़ेगा और उसके लिए आपको इसको थोड़ा सा गरम कर लेना पड़ेगा बस यही है और कुछ नहीं है तो कैसे बढ़ते हैं और एक सवाल की तरफ यहां पर अरपीता दे इन्हों लिखा है कि यह चार डिफरेंट तरीकों के कास्ट एसेंशल ओयल को कास्ट और क कास्ट आप इसकों तरफ मिला एक साथ मिला कर इसका एक कॉंबिनेशन बना के इस्तमाल करते हैं तो आप कर सकती हो बस इसका जो रेशियो है वो ठीक होना चाहिए जो भी बेस आइल आप इसको टेबल स्पून ले रहे हो तो उसके साथ अगर आप इतने सारे ऐसंशल आप तो तीन डॉप करके लेना तीन से चार्ट डॉप इसे दादा मत लेना और एक चेबल स्पून बेस ओयल के साथ जादा मत लेना और बाकी जो एसेंशल ओयल से उनको उसी प्रोपोर्शन पर लेना तो कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है आप अराम से स्वाल कर सकते हो ज लेकिन मैं यह सजेस्ट करूंगी कि कोई तेल के साथ ही आप इसको मिला के लगाईए तो इसे अपको जादा अच्छा फाइदा मिलेगा आप चाहे तो तो राइस पैक के साथ मिला कर सकती हो यह भी काम करेगा बट कोशिश यह कीजिए कि किसी भी दूसरे ओल के साथ मिला क आपने देख लिया है वीडियो जादा इस्तमाल मत कीजिए जादा शायद आप थोड़ा सा जादा प्रेस कर रहे है या फिर जादा टाइम तग इसको अपलाई कर रहे है इट इस नॉट नेसेसरी आप अगर हपते में चार से पांच बार डर्मा रोलर का इस्तमाल करते हो या फिर हर दिन करते हो तो फाइब मेनिट्स कीजिए लाइट मसाज कीजिए जादा घिसिये मत क्या होदा स्कैल्प छिल जाता है डर्मा रोलर को अगर हम जादा घिसता है तो लाइट मसाज इस वेरे इंपोर्टन तो वो कीजिए अपके बालों का जढ़ना बंध हो जाए है अब एक फ्रेश कॉमेंट कर दीजिए बहुत जल्दी उसका भी मैं रिपलाइ कर दूंगी या फिर एक और क्यूए बना के वहां पे आंसर दे दूंगी आज के लिए बास अद इतना ही होप यूप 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 आप एंच्वाब एंच्वाब इस वीडियो गाई और होँपे एड़ा इडी है शिनी रूप शिन्य-य-2-1-0-5--0-5-0-0-5-0-6-0-5-0-6-1-0-9-0-5-0-6-0-9-0-5-1-0-6-0-0-5-0-6-0-6-0-5-0-5-0-6-0-5-0-6-0-6-0-5-0-6-0-5-0-5-0-8-0-5-0-6-0-5-0-5-0-7-0-6-0-6-0-8-0-5-0-6-1-0-5-0-5-0-6-0-5-0-6-0 झाल